देश टीवी की खास प्रस्तुती गवाहे तारीक में देखते हैं क्या हुआ था आज के इतिहास में 26 अगस्त 1303 में अलाउतिन खिलजी ने चित्तोर गर पर कबजा किया आजी के दिन यानी 26 अगस्त को 1541 में तुर्की के सुल्तान सुलेमान ने बुड़ा और हंगरी को अपने कबजे में किया था 26 अगस्त के दिन 1676 में रिटेंग के पहले प्रधान मंत्री रावट वॉल पोल का जन्म हुआ था आजी के दिन 1881 में हिंदी साहती के एक महान उपन्यासकार चतुर सेन शास्त्री का जन्म हुआ था 26 अगस्त दिन आज कही दिन 1910 में प्रसित अमेरिकी दार्षनिक तथा मनो वैग्यानिक विलियम जेम्स का निधन हुआ था 26 अगस 1927 को हरियाना के पूरो मुख्यमंत्री और स्वतन्ता सेनानी बंसी लाल का जन्म हुआ था 26 अगस्त कही दिन 1956 में प्रसित राजनेत्री संजे गांधी की पतनी मेनका गांधी का जन्म हुआ था आज ही के दिन यानि 26 अगस्त को ही 1972 में भारती हिंदी सिनेमा के प्रसद सहायक अभिनेता इंद्र कुमार का जन्व हुआ था आज कही दिन 1977 में जर्मनी के शहर म्यूनिक में 20 वे ओलंपिक खेलों के शुरुवात हुई थी 26 अगस्त यानि आज कही दिन 1978 में जौन पॉल रोमन कैथोलिक चर्च के पोप बने थे 26 अगस 1982 को नासन ने टेली सेट एफ का प्रक्षेपन किया था 26 अगस 1988 में म्यामार अहिंसावादी नेता आंग सान सूची मोर्चा लेकर रंगून पहुँची थी 26 अगस को ही 1999 में माइकल जौनसन ने 400 मीटर दौड में विश्वे रिकार्ड बनाया था 26 अगस 2001 में बांगला देश के पूर प्रधान मंत्री जेल भेजी गई थी 26 अगस 2002 को दक्षिन अफ्रीका के जोहानिस्बर्ग शहर में 10 दिवसिये प्रत्वी सम्मेलन शुरू हुआ था आची के दिन यानि 26 अगस को ही 2007 में पाक अफगान सीमा पर अमेरीकी नेतरतो वाली सेना ने 12 तालिमानियों को मार गिराया था 26 अगस को ही 2008 में तेलगू फिल्मों के सुपर स्टार जिरन जीवी ने अपनी नई पार्टी प्रजार राज्जिम का घाटन किया था आची के दिन यानि 26 अगस को ही 2012 में प्रसित अभिनेता और दूरदर्शन कलाकार एक ही हंगल का निधन हुआ था आज के ही दिन 2013 में फिलिपीन्स में विकास सहायता कोश होटाले को लेकर विरोध प्रदर्शन हुआ था 26 अगस 2015 को अमेरिका के वर्जीनिया में दो पत्रकारों की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी